दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका नाम Aadhar Card में गलत है और आप अपने Aadhar Card के नाम को चेंज करना चाहते हैं तो आप घर बैठे मोबाइल से आप किस प्रकार अपने नाम को चेंज कर सकते हैं, इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट देखें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर टाइप करना है U I D A I. Type करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वाले website U I D I पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस वेबसाइट का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा हूँ, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इसी पेज पर आ सकते हैं। उसके बाद आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद माई आधार पर क्लिक करना है। उसके बाद अपडेट योर आधार पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा ऑनलाइन, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड टू अपडेट आधार पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना आधार नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा दिखाई दे रहा होगा, इस कैप्चा को सेम टू सेम इस बॉक्स में फिल कर देना है। अगर आपको यह कैप्चा समझ में नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही यहाँ पर दूसरा कैप्चा आ जाएगा। कैप्चा फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके Aadhar Card से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। इतना करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आप अपने Aadhar Card में क्या-क्या चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप name, gender, date of birth, address, mobile number, email ID आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आप नेम को कितनी बार चेंज कर सकते हैं। नेम को दो बार चेंज कर सकते हैं, जेंडर को एक बार और डेट ऑफ बर्थ को एक बार चेंज कर सकते हैं। अगर आप नाम को चेंज करना चाहते हैं तो नेम पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है।
प्रोसीड पर क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का मैसेज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको बता रहा है कि आप नेम, डेट ऑफ बर्थ को कितनी बार चेंज कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपके Aadhar Card में जो नाम होगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वह नाम फिल करना है जो आप अपने Aadhar Card में रखना चाहते हैं। उसके बाद आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यहाँ से डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं Pan Card को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। उसके बाद गैलरी से डॉक्यूमेंट का फ़ोटो अपलोड कर देना है। ध्यान रहे यहाँ पर वही डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जो नाम आप अपने Aadhar Card में रखना चाहते हैं वह नाम उस डॉक्यूमेंट पर हो और डॉक्यूमेंट के फ़ोटो का साइज़ टू एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और डॉक्यूमेंट का फ़ोटो का format J P E G, P N G या पी डी एफ में होना चाहिए। इतना करने के बाद प्रीव्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आप जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उसका फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद सेंड ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर सिक्स डिजिट का ओ टी पी आएगा, उसको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर टिक कर देना है। इतना करने के बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको चूज ये पेमेंट ऑप्शन लिखा दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से आपको पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। आप पेमेंट जिसके भी माध्यम से करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं डेबिट कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कार्ड नंबर फिल करना है, यहाँ पर एक्सपायरी डेट फिल करना है, यहाँ पर C B B number fill करना है। उसके बाद आपके कार्ड पर जो नाम लिखा है उसे यहाँ पर फिल कर देना है। इतना करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही बैंक के तरफ से आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद कंप्लीट पेमेंट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही ऐसी नॉलेजमेंट स्लिप पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको यूआरएन नंबर देखने को मिल जाएगा। आपका Aadhar Card गवर्नमेंट के तरफ से अपडेट किया जाएगा। Aadhar Card में नाम 24 घंटे से लेकर 48 घंटे के अंदर अपडेट हो जाता है। तो इस तरह से आप अपने Aadhar Card में नाम को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।